अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि तमाम तलबा तालिबात खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको कामयाब करे। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी लाजमी कर दीजिएगा। स्टूडेंट्स के कुछ क्वेश्चंस, कुछ क्वेरीज जो कि बेसिक होती हैं और उस पर बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी आपको मिल भी जाती हैं, यूट्यूब के बहुत सारे चैनल्स पे मिल जाती हैं, मेरे चैनल पे भी ऑलरेडी मौजूद है। लेकिन जो स्टूडेंट्स नए आते हैं उन्हें फिर अपडेटेड इन्फॉर्मेशन उसके मुतालिक चाहिए होती है। फॉर एग्जांपल इंटरमीडिएट करके निकले हैं तो फिर आपको अपडेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी कि सर पहले BA BSc होता था, अब जो लोग मैट्रिक के बाद इंटरमीडिएट में आए हैं उन लोगों का adp या बीए के साथ कोई कंसर्न ही नहीं है, तो वो इन्फॉर्मेशन नहीं लेंगे कि adp या बीए या क्या चीज़ हो गई या क्या चीज़ नहीं है। लेकिन जो लोग जब इंटरमीडिएट कर लेते हैं तो उसके बाद फिर एक कॉमन सा क्वेश्चन होता है कि सर अब बीए की जगह पे adp आ गया तो ये क्या चीज़ है, इसके कोई हमें बेसिक इन्फॉर्मेशन बता दें, इसके बारे में कोई हमें गाइडलाइन दे दें, इसके लिए मार्क्स कितने चाहिए होते हैं, इसमें सब्जेक्ट्स कौन-कौन से होते हैं, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ करवाती हैं, सेमेस्टर सिस्टम होता है या ये एनुअल सिस्टम होता है, इनके पेपर्स कब होते हैं, एडमिशन्स कब होते हैं, प्रोसीजर क्या होता है। ये बेसिक सी इन्फॉर्मेशन जो मैं आज की वीडियो में सब स्टूडेंट्स के लिए गाइड करूंगा, जितने भी इंटरमीडिएट के बाद स्टूडेंट्स आ रहे हैं। देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल बता दूं आपको बेसिक क्राइटेरिया। इंटरमीडिएट में आपके 45% मार्क्स मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है फॉर बीएस एडमिशन्स, या रेगुलर कहीं पे भी आप किसी भी डिग्री में नेक्स्ट डिग्री में आप admission लेते हैं तो रेगुलर अगर आप लेते हैं तो आपको 45% चाहिए होते हैं। लेकिन अगर आप एज ए प्राइवेट कैंडिडेट करते हैं तो आप adp करें तो 33% मार्क्स भी अगर आपके हैं, 33% से तो नीचे वैसे ही आप फेल हैं, लेकिन 33% मार्क्स आपके हैं, आप पास हैं, आप adp में admission ले सकते हैं। अब सवाल पैदा होता है कि difference between ADP and BA या bsc. ADP बेसिकली नाम है एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम। इसकी आगे तीन कैटेगरीज हैं, ADA associate degree programme in arts जिसे आप बीए कहते हैं, ADS associate degree in science जिसे आप bsc कहते हैं, और ADC associate degree in commerce जिसे आप bcom कहते हैं। ये इसकी तीन आगे कैटेगरीज हैं जो कि adp में। इसमें admission लेने के लिए आप रेगुलर admission भी ले सकते हैं और प्राइवेट admission भी ले सकते हैं। अब सवाल यह है कि क्या रेगुलर admission लेने वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो एनुअल सिस्टम करते हैं और प्राइवेट वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो सालाना उनका एनुअल सिस्टम होता है या सेमेस्टर सिस्टम होता है, और रेगुलर वालों का क्या होता है। इसके लिए मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी यूनिवर्सिटी को ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पे adp के चार सेमेस्टर करवाए जा रहे हैं। उनमें बेसिक सब्जेक्ट्स होते हैं, आपके मेजर्स होते हैं जो आप दो as elective subject select करेंगे, लेकिन इसके अलावा जो चार सेमेस्टर्स होते हैं उसमें जनरल सब्जेक्ट माइनर्स होते हैं, उसमें मेजर सब्जेक्ट्स नहीं पढ़ाए जाते। मेजर सब्जेक्ट्स आपको एक या दो सेमेस्टर्स में करवाए जाएंगे कि आप कौन से सब्जेक्ट्स में adp कर रहे हैं, लेकिन उन चार सेमेस्टर्स में आपको कंपल्सरीज के साथ साथ आपको माइनर्स भी करवाए जाएंगे, वो भी पढ़ाए जाएंगे।
आप अगर किसी भी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करते हैं, लेकिन अगर आप एज ए प्राइवेट कैंडिडेट करते हैं तो as a private candidate ADP करने में ADA, ADS, ADC जिसे आप BA, BSc, बीकॉम कहते हैं जो कि पहले नाम थे, अगर आप वही करते हैं तो उसमें आपको एनुअल सिस्टम मिलता है, आप सेमेस्टर सिस्टम नहीं करते, एनुअल सिस्टम करेंगे। वही बुक्स होती हैं, सारी किताबें जो बीए में थी, सारी किताबें जो bsc की थी, वही सारी किताबें जो बीकॉम में थी, वो सारी किताबें आपको मिलती हैं adp में। और adp में जो तीन कैटेगरीज मैं आपको बता चुका हूँ, ada, ads और adc, ये बीए और bsc इसी के इक्वल है आपका ada, ads। मार्क्स भी उतने हैं, टोटल नंबर होते हैं 800, BA BSc के भी 800 थे और adp में भी जितने भी इनकी कैटेगरीज हैं 800 नंबर। अब स्टूडेंट्स का ये सवाल है कि सर मार्क्स की जो डिवीजन होती है, मार्क्स जो डिवाइड होते हैं ये किस तरह से होते हैं, पासिंग मार्क्स कितने होते हैं। पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि 800 नंबर टोटल होता है। जो सेकंड डिवीजन बनती है वो बनती है 360 पे और मिनिमम 360 आपको मार्क्स चाहिए होते हैं आगे admission लेने के लिए। उसके बाद फिर फर्स्ट डिवीजन बनती है 480 पे, देन उसके बाद फिर आपकी वो तो मेरिट सिस्टम में आ जाते हैं आगे कि आप कितने नंबर ले चुके हैं और आगे आप टॉपर्स में आ रहे हैं नहीं आ रहे, वो सारी चीज़ें। लेकिन फर्स्ट डिवीजन 480 पे, सेकंड डिवीजन 360 पे। पासिंग मार्क्स इसमें 33% ही होते हैं, 33 मार्क्स चाहिए होते हैं, लेकिन आपको सेपरेट से पास करना पड़ता है। पंजाब से करें आप, सरगोधा यूनिवर्सिटी से करें आप, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से करें, third year and fourth year आपको अलग से पास करना पड़ता है। 2016 से पहले क्या था इसका स्केड्यूल? 2016 से पहले जो इसमें टर्म्स एंड कंडीशंस थी वो ये थी कि आप थर्ड ईयर की तैयारी करेंगे, अगले साल फोर्थ ईयर की तैयारी करेंगे और कंपोजिट एग्जाम देंगे और आपको 200 में से छियासठ मार्क्स चाहिए होते हैं, 66 मार्क्स आपको चाहिए होते हैं और आपकी वो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। लेकिन अब क्या है, जब 2016 के बाद सेपरेट कर दिया गया, थर्ड ईयर को अलग कर दिया गया, फोर्थ ईयर को अलग कर दिया गया, तो इसमें ये चीज़ हुई कि थर्ड ईयर में आपको 100 में से 33 नंबर अलग चाहिए, फोर्थ ईयर में आपको 100 में से 33 नंबर अलग चाहिए। अगर आप एक सब्जेक्ट में भी फेल हो जाते हैं तो आप वहां पे फेल होंगे, आप उस एक ही सब्जेक्ट का पेपर देंगे, फिर आपको दोनों के नहीं देने पड़ते अगर आप कंपोजिट एग्जाम नहीं दे रहे तो। जैसा कि gcuf में या uos में अभी भी कंपोजिट एग्जाम हो रहे हैं, वहां पे अगर आप एक में फेल होते हैं दोनों के आपको पेपर दोबारा देने पड़ेंगे। लेकिन जब ये सिस्टम है, adp वाला सिस्टम है, जो इसमें पार्ट वन अलग है जिसे आप थर्ड ईयर कहते हैं, पार्ट टू अलग है जिसे आप फोर्थ ईयर कहते हैं, उसके अलग एग्जाम होते हैं, अलग सब्जेक्ट्स होते हैं। अब सब्जेक्ट्स की डिवीजन इसमें क्या आती है, बीए की तरह ही उसमें आपके इंग्लिश कंपलसरी होता है जो कि 100 नंबर की होती है, वो होती है आपकी थर्ड ईयर में, 100 नंबर की इंग्लिश होती है फोर्थ ईयर में, 200। उसके बाद आपके कंपलसरी सब्जेक्ट्स एक 100 नंबर के होते हैं दो, जिसमें से 60 नंबर की इस्लामियात होती है, 40 नंबर की पाकिस्तान स्टडीज होती है। ये होता है पार्ट वन में। पार्ट वन में 100 नंबर की इंग्लिश, 100 नंबर की इस्लामियात और पाकिस्तान स्टडीज। अब 200 नंबर रह गया, 200 नंबर के आपने दो सब्जेक्ट चूज करने होते हैं इलेक्टिव्स।
ये पांच सब्जेक्ट्स आपके टोटल होते हैं पार्ट वन में, थर्ड ईयर में। उसके बाद पार्ट टू में जाएं तो सौ नंबर की इंग्लिश, दो सौ नंबर के वही इलेक्टिव सब्जेक्ट्स जो आपने थर्ड ईयर में चूज किए हैं, और एक सौ नंबर का ऑप्शनल सब्जेक्ट आप फोर्थ ईयर में सेपरेट से चूज करते हैं, जो कि आपका थर्ड ईयर में जो इस्लामियात और पाकिस्तान स्टडीज होती है उसके इक्विवेलेंट होगा, उसके बराबरी में आएगा, जो आपके चार सौ नंबर की डिवीजन पूरी करेगा। ये इसमें नंबर्स की डिवीजन होती है, ये इसमें सब्जेक्ट्स चूज करते होते हैं। अब आप पे डिपेंड करता है आपने सब्जेक्ट कौन से चूज करने हैं। इसमें कश्मीरियात मिल जाती है, Pakistan studies, civics, sociology, journalism, Punjabi, international relations, political science, social work, बहुत सारे सब्जेक्ट्स ऐसे हैं, साइकोलॉजी, हर तरह का सब्जेक्ट आपको मिल जाता है जो आप ada में सिलेक्ट करते हैं। अगर आप ads में जाते हैं तो फिर उसमें यही physics, chemistry, bio, zoology, botany, उसके अलावा मैथमेटिक्स, कंप्यूटर साइंस, ये सारी चीज़ें। और bcom में जब जाते हैं या adc में जाते हैं तो उसमें फिर कॉमर्स वाले सब्जेक्ट्स, bcom वाले सारे सब्जेक्ट्स, ये होती है इसकी डिवीजन। अब आपको एक थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मजीद मैं बता दूं adp में कि आपने दो इलेक्टिव सब्जेक्ट्स जो चूज़ कर लेने हैं वो आपके पार्ट वन में होंगे थर्ड ईयर में, और वही आपके पार्ट टू में होंगे फोर्थ ईयर में। लेकिन जो अब सौ नंबर का आप ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज़ करेंगे वो आपका इलेक्टिव सब्जेक्ट नहीं होना चाहिए। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आपने पंजाब यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं, सरगोधा से कर रहे हैं, gcuf से कर रहे हैं, आपने adp के थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर में इलेक्टिव सब्जेक्ट्स तो दो दो सौ नंबर के चूज़ किए हैं, वो आपने कर लिया जर्नलिज्म और पंजाबी, या जर्नलिज्म और सोशियोलॉजी, या सोशियोलॉजी और पॉलिटिकल साइंस, या आईआर और पॉलिटिकल साइंस, या अरबिक कर लें, इस्लामियात कर लें, जो भी कर लिया। अब जो आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट है फोर्थ ईयर में वो आपका इन दोनों इलेक्टिव से अलग होना चाहिए। आपने अगर जर्नलिज्म और पंजाबी कर लिया है तो आपका ऑप्शनल जो सब्जेक्ट होगा वो आप पर्शियन कर लें, वो आप इस्लामियात कर लें, वो आप पॉलिटिकल साइंस कर लें, वो आप आईआर कर लें, जो भी कर लें, लेकिन इलेक्टिव और ऑप्शनल सब्जेक्ट आपका सेम नहीं होना चाहिए, ये डिफरेंट होने चाहिए। और दोनों इलेक्टिव सब्जेक्ट्स तो होते ही डिफरेंट हैं। ये थी कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन adp के बारे में। जो स्टूडेंट्स का सवाल होता है कि सर adp में मार्क्स कितने चाहिए होते हैं, adp के में सब्जेक्ट्स कौन से होते हैं, adp में पासिंग मार्क्स कितने होते हैं, adp में नंबर की डिवीजन कितनी होती है, किस तरह से होती है, और उसके अलावा adp सेमेस्टर सिस्टम होता है, एनुअल सिस्टम होता है, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। इस पर अमल करके आप यूनिवर्सिटी में admission ले सकते हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी को एज ए प्राइवेट ज्वाइन कर सकते हैं, as a regular candidate join कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके माइंड में कोई सवाल हो या आप किसी बात से इत्तेफाक ना कर रहे हो तो आपने मेरी भी इल्म में इजाफा ज़रूर करना है और कमेंट सेक्शन ओपन है, उसमें आपने अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर, अल्लाह ताला आप सबको कामयाब करे। चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा और अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।